Hello Baccho, all exam preparation channel में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज मैं फिर से DRDO के एग्ज़ाम का सेकंड वीडियो, नहीं सॉरी बच्चों, पांचवा वीडियो लेकर आई हूँ DRDO एग्ज़ाम का। और इससे पहले मैं एक बात ये कहूँगी आपसे, मेरे इस चैनल को आप लाइक करें बच्चों, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको मैं जो भी नए वीडियो डाल रही हूँ इस वक्त एग्ज़ाम में आपको तुरंत वो प्रोवाइड हो सकें, क्योंकि मैं डेली ही बना रही हूँ, तो आपको एग्ज़ाम में हेल्प होगी। और मैं तो ये भी कहती हूँ कि आप इसको पढ़ने के बाद, सुनने के बाद इसको शेयर भी करें। तो बच्चों चलते हैं, इसमें 41 क्वेश्चन है, यानी इकतालीसवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन एक स्टेरॉइड है? निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन एक स्टेरॉइड है? इसका उत्तर है बच्चों एस्ट्रोजन। उत्तर क्या है बच्चों? एस्ट्रोजन। नेक्स्ट है बच्चों, पदार्थ के किस रूप में एक निश्चित मात्रा है लेकिन कोई निश्चित आकार नहीं है? बच्चों रटना नहीं चाहिए, समझना चाहिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पदार्थ के किस रूप में एक निश्चित मात्रा है लेकिन कोई निश्चित आकार नहीं है। तो इसका उत्तर है बच्चों गैस। उत्तर क्या है बच्चों? गैस। नेक्स्ट है बच्चों, एक ठोस को गैस में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? मैंने जैसे आपको बताया था कि रट्टा नहीं मानना है, रटना नहीं चाहिए, क्वेश्चन को समझना चाहिए, फिर उसका आंसर देना चाहिए। तो आप समझिए इसको, एक ठोस को गैस में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इसका उत्तर है ऊर्ध्वपातक। इसको इंग्लिश में कहते हैं सब्लिमेशन। सब्लिमेशन यानी ऊर्ध्वपातक। नेक्स्ट है बच्चों, कोबाल्ट एक है। कोबाल्ट क्या है बच्चों? एक संक्रमण धातु यानी ट्रांजिशन मेटल। कोबाल्ट एक है संक्रमण धातु यानी ट्रांजिशन मेटल। नेक्स्ट है बच्चों, दृश्यमान ब्रह्मांड का लगभग निन्यानवे प्रतिशत क्या बनाता है? दृश्यमान ब्रह्मांड का लगभग निन्यानवे प्रतिशत क्या बनाता है? इसका उत्तर है बच्चों प्लाज्मा। इसका उत्तर क्या है बच्चों? प्लाज्मा। अब यहाँ पर बच्चे बच्चे लोग आप लोग कंफ्यूज होंगे कि प्लाज्मा तो बायोलॉजी के ब्लड में आता है, लेकिन बिल्कुल ठीक कहा, जो बायोलॉजी में प्लाज्मा है वो ब्लड से संबंधित है, लेकिन यहाँ पर दृश्यमान ब्रह्मांड में भी प्लाज्मा पाया जाता है, क्योंकि आपने इसकी स्टेज पढ़ी होंगी मैटर की, कि मैटर फोर्थ प्रकार का होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, और उसमें चौथा होता है प्लाज्मा। तो आप इसको याद रखिएगा कि एक प्लाज्मा होता है बायोलॉजी में जो ब्लड में होता है, और एक प्लाज्मा होता है अपने ब्रह्मांड में जो विजुअल यूनिवर्स के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट बच्चों, हम एक नाभिक के साथ कोशिकाओं को क्या कहते हैं? हम एक नाभिक के साथ जब कोशिकाएं होती हैं तो उसको क्या कहते हैं? यूकैरियोटिक। इसका आंसर क्या बच्चों? यूकैरियोटिक।
नेक्स्ट बच्चों, पाई का सही मूल्य क्या है? क्वेश्चन क्या है बच्चों? पाई का सही मूल्य क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर अगर हम आंसर देखते हैं तो इस, इसका आंसर होगा इम्पॉसिबल टू कैलकुलेट, यानी गणना करना असंभव है। अगर इस प्रश्न को यहाँ पर देखते हैं, लेकिन अगर यही क्वेश्चन अगर मैथ में आपको न्यूमेरिकल निकालने में आता है तो वहां पर पाई का जो मूल्य है वो तीन पॉइंट वन फोर होगा, तीन पॉइंट वन फोर होगा। तो बच्चों कंफ्यूज ना होकर इसको अच्छी तरह समझ लीजिए कि पाई का सही मूल्य क्या है। वैसे तो है इन इम्पॉसिबल टू कैलकुलेट, यानी गणना करना पाई का असंभव है, वैल्यू का, इसकी वैल्यू असंभव है। असंभव किसको कहते हैं? जो अनंत तक होती है, जिसकी हम गणना नहीं कर सकते। लेकिन मैथ के हिसाब से मैंने आपको बताया कोई न्यूमेरिकल निकालते हो वहां पाई की वैल्यू लगाई जाएगी तो तीन पॉइंट वन फोर लगाई जाएगी। तो नेक्स्ट बच्चों, गैस को ठोस में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? गैस को ठोस में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इसका आंसर है बच्चों निक्षेप। इंग्लिश में कहते हैं डीपोजिशन, डीपोजिशन यानी निक्षेप। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सी एक बड़ी रक्त वाहिका है जो हृदय से रक्त को बाहर ले जाती है? क्वेश्चन समझा करो पहले, फिर इसको मतलब समझने के बाद ही आंसर लगाया करो, तभी क्वेश्चन गलत हो जाते हैं बच्चों के। तो क्वेश्चन को फिर समझिए, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इंपॉर्टेंट है। ये DRDO के एग्जाम के साथ साथ अन्य एग्जामों में भी आता है। तो निम्नलिखित में से कौन सी एक बड़ी रक्त वाहिका है, रक्त बड़ी वाहिका है जो हृदय के, जो हृदय से रक्त को बाहर ले जाती है? इसका आंसर है धमनी, इसको कहते हैं आर्टरी। तो क्वेश्चन क्या था बच्चों? निम्नलिखित में से कौन सी एक बड़ी रक्त वाहिका है जो हृदय से रक्त को बाहर ले जाती है? इसका आंसर है धमनी यानी आर्टरी। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन एक वायु जनित बीमारी है? निम्नलिखित में से कौन एक वायु जनित बीमारी है? यहाँ पर इसका उत्तर है मीजल्स यानी खसरा, मीजल्स यानी खसरा। यहाँ पर बच्चों मैं एक बात btaungi, जो वायु जनित बीमारी है इसको कहते हैं एयरबोर्न। और एयरबोर्न ही होते हैं मतलब हवा से उड़ते हैं ना, जो जैसे जो बैक्टीरिया होते हैं हवा से उड़ते हैं, उनसे जो बीमारियां होती हैं वो बीमारियां हैं जैसे चिकन पॉक्स है, एंथ्रेक्स है, इन्फ्लुएंजा है, खसरा है, चेचक है, क्रिप्टोकोकिस है, क्रिप्टोकाकोसिस है और तपेदिक है। ये सारी बीमारियां जो हैं हवा यानी एयरबोर्न द्वारा फैलती हैं और इसी को कहते हैं वायु जनित बीमारी। क्योंकि मैंने इतना डिटेल इसलिए बताया क्योंकि यहाँ पर वायु जनित बीमारी, यहाँ तो खसरा दिया है और कहीं पर दिया दे दिया जाए चिकन पॉक्स या एंथ्रेक्स या इन्फ्लुएंजा या चेचक या क्रिप्टोको, क्रिप्टोकाकोसिस या तपेदिक, तो ये सारी बीमारियां किससे फैलती हैं?
मतलब ईयर में जो पॉल्यूशन होता है या बैक्टीरिया वगैरह जो होते हैं उसके द्वारा ये बीमारी फैलती है। तो आप इसको अच्छी तरह याद करिए, रटिए बच्चों। और आज का वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ। और बच्चों समाप्त करने के पहले मैं फिर से एक बात यही कहूँगी, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें बच्चों, लाइक करें और शेयर भी करें ताकि अन्य बच्चों की भी हेल्प हो सके एग्ज़ाम में, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है बच्चों। थैंक्स।